So hey guys, welcome back to the channel. स्वागत है आपका एक और नए वीडियो पर। और आज का जो वीडियो है यार वो थोड़ा अलग हटके होने वाला है, because आ, जैसा कि आप टाइटल थंबनेल देख के समझ ही गए होंगे और न्यूज़ वगैरह में भी आपने पढ़ा होगा कि आज एक यूपी के गोंडा डिस्ट्रिक्ट में एक पैसेंजर ट्रेन का एक्सीडेंट हुआ है जो कि चंडीगढ़ से डिब्रूगढ़ जा रही थी। तो यार मतलब ये बहुत ही एक शॉकिंग इंसिडेंट है और not only shocking but repetitive है ये, because पिछले कुछ दिनों में या पिछले कुछ महीनों में अगर बात करें तो इंडिया में बहुत ज़्यादा मतलब जो ट्रेन अभी पीछे कंचनजंगा एक्सप्रेस का train accident हुआ था, ठीक है, तो मतलब ऐसे कई सारे इंसिडेंट्स देखने में आए हैं कि भाई ट्रेन डिरेल हो गई या सेम ट्रैक पे दो ट्रेन्स आ गई due to some signalling issue या जो भी है। बट यार देखो, ट्रेन अगर डिरेल हो रही है ना, इसका मतलब तो ये है कि यार सीधा सीधा ट्रैक का फॉल्ट है, ठीक है। और ट्रैक का फॉल्ट है इसका मतलब ये है कि ट्रैक की जो प्रॉपर अपकीप और प्रॉपर मेंटेनेंस है वो नहीं हो पा रही है, ठीक है। और इसमें यार कहीं ना कहीं देखो, चाहे कुछ भी हो, सिग्नलिंग इशू हो, ट्रैक इशू हो, दो ट्रेनें सेम ट्रैक पे आ गई हों, कुछ भी हो, आफ्टर ऑल ह्यूमन एरर है, ठीक है। मतलब किसी ना किसी ने अपनी जॉब को पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ नहीं किया है, जिसकी वजह से ट्रेन एक्सीडेंट्स हो रहे हैं। चाहे वो ट्रेन का ड्राइवर हो, चाहे वो स्टेशन मैनेजर हो, सिग्नलिंग के लिए जो भी रिस्पॉन्सिबल बंदा हो वो हो, कोई भी हो, बट ट्रेन एक्सीडेंट्स काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बढ़ रहे हैं और ये फैक्ट है। तो यार मैं तो मतलब यही कहूँगा कि यार रेलवे मिनिस्टर को रिज़ाइन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये तो एक मतलब रेलवे मिनिस्टर के रिज़ाइन करने से भी कुछ बदलने वाला नहीं है वैसे अगर आप देखो तो, because जब तक ग्रास रूट लेवल पे जाके काम नहीं अच्छे से होगा, मान लो जो भी बंदा मतलब छोटे से लोअर से लोअर लेवल का बंदा भी अगर अपनी जॉब को फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ नहीं करेगा, फुल ओनरशिप लेके नहीं करेगा, अगर वो ये सोचेगा ठीक है यार क्या फ़र्क पड़ रहा है, क्या अंतर पड़ रहा है, तो ये मेंटालिटी बन जाती है कि हर कोई बंदा इस तरह से सोचेगा और फिर इसी तरह से केयरलेसनेस की वजह से ऐसे एक्सीडेंट्स होते हैं। चाहे वो आप ट्रेन एक्सीडेंट्स ले लो, चाहे वो आप अपनी डे टू डे लाइफ में भी एक्सीडेंट्स ले लो, ठीक है। मान लो आप रोड पे कार चला रहे हो, अब आप तो केयरफुली होके चला रहे हो, बट आपको नहीं पता कि सामने वाला बंदा कैसे चला रहा है, ठीक है। इसलिए आपको सभी तरह से सभी डायमेंशंस को दिमाग में रख के चलना पड़ता है। आप चाहे आ, कहीं जा रहे हो, आप रोड क्रॉस कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, ठीक है। बट पर्टिकुलरली जो ट्रेन एक्सीडेंट्स हैं यार वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं और मतलब it is now a matter of serious concern, ठीक है। तो रेलवे अथॉरिटीज़ जो हैं उनको आ, मतलब स्ट्रिक्टली कुछ अब एक्शन लेना चाहिए, because ये मीडिया बाजी तो यार हर बार होती है, मीडिया में दो चार दिन तक न्यूज़पेपर में फ्रंट पेज में रिपोर्ट्स आ जाएंगी, खूब आप सोशल मीडिया पे पोस्ट देखोगे कि हाँ जी ट्रेन का एक्सीडेंट हो गया, इतने लोग मर गए, ये हो गया। बोलने में बहुत आसान है यार, इतने लोग मर गए, बट जो बंदा गया है उस train accident में उसके और उसके फैमिली मेम्बर्स पे क्या गुजरेगी। गवर्नमेंट्स तो अनाउंस कर देती हैं जी हम इतने लाख का कॉम्पनसेशन दे रहे हैं, इतने करोड़ का कॉम्पनसेशन दे रहे हैं। आप पैसे से किसी की लाइफ को थोड़ी ख़रीद सकते हो यार। मैं कह रहा हूँ आप सौ करोड़ भी दे दो, क्या किसी की लाइफ की वैल्यू पैसों से ज़्यादा है क्या? ठीक है, तो ये है। और मतलब इस पे कुछ ना कुछ कंसर्न्स ज़रूर हैं, इसमें कहीं ना कहीं लूप होल है, बहुत तगड़ा लूप होल है, जिसकी वजह से ये सारे ट्रेन एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, रिपीटेडली रिपीटेडली हुए जा रहे हैं। ठीक है, तो यार मैं तो सीरियसली गवर्नमेंट से यही अपील करना चाहूँगा अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से कि स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए और जो भी जो भी बंदा इस केयरलेसनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल है उसको not only आप जॉब से निकालो बट उसके अगेंस्ट एक लीगल केस होना चाहिए, जो भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल, not only अगर एक बंदा दो बंदा, मतलब जितने भी बंदे रिस्पॉन्सिबल हों, क्योंकि अगर आप जब तक लॉज को स्ट्रिक्ट नहीं करोगे तब तक ऐसे ट्रेन एक्सीडेंट्स होते रहेंगे। आज को एक हुआ है, कल को चार एक्सीडेंट्स होंगे, हर हफ्ते होंगे। ठीक है, और ये इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो बहुत बढ़ रही है। पहले बहुत रेयरली सुनने में आता था कि हाँ जी चार पाँच छः साल में एक train accident हो गया। अभी तो यार कॉमन है, मतलब लोगों को भी लगता है ठीक है दो चार दिन शोर मचेगा सोशल मीडिया पे, उसके बाद ख़त्म हो जाएगी, शांत हो जाएगी बात। बट यार आप ये देखो ना, जिस जो बंदा इंजर्ड हुआ, इंजर्ड हुआ भी ऐसा नहीं हल्की फुल्की चोटें, मतलब मेजर इंजरीज लोगों को होती है, उनकी पूरी लाइफ ड्रास्टिकली चेंज हो जाती है। और जिन लोगों की डेथ हुई है उनका तो यार उनकी फैमिलीज़ के बारे में तो पूछो ही मत कि उन पे मतलब क्या बीतती है, क्या गुजरती है, वो तो पूछो ही मत। तो मतलब कॉमन मैन के लिए यार बोलना बहुत आसान है कि हाँ जी ये करना चाहिए वो करना चाहिए, but actual grass root root level पे तो कुछ नहीं हो रहा ना। अगर ग्रास रूट लेवल पे कुछ हुआ होता, लास्ट ईयर भी train accident हुआ था वो आ, क्या नाम, शालीमार एक्सप्रेस का, ठीक है, तो उसके बाद भी कुछ एक्शंस नहीं लिए गए। अगर एक्शंस लिए गए होते तो वो दिखते। उसके बाद भी इतने ट्रेन एक्सीडेंट्स हुए, क्यों हुए हैं? मतलब अलग अलग, आज किसी और वजह से हुए हैं, कल किसी और वजह से, वजह तो यार कुछ भी हो सकती है, बट जब तक हम उस पर ग्रास रूट लेवल पे एक्शन नहीं लेंगे, आ, बिल्कुल एक मतलब लोअर लेवल पे जाके उस पर हम डिग आउट नहीं करेंगे कि भाई किसकी वजह से हुआ, क्या हुआ, क्यों नहीं हुआ, अदरवाइज़ मीडिया में स्टेटमेंट देना तो बहुत आसान है यार। ठीक है, तो यार आज के वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं रखते ही मैं इतना ही कहना चाहूँगा यार, जो भी है मतलब ये बहुत मतलब अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट्स हैं जो कि हो रहे हैं और ये नहीं होने चाहिए। गवर्नमेंट को मतलब चाहे कुछ भी रेलवे मिनिस्टर रिज़ाइन करे, कोई रिज़ाइन करे, बट स्ट्रिक्ट से स्ट्रिक्ट एक्शन लेने चाहिए और जो सेफ्टी मेजर्स हैं उनको प्रॉपरली फॉलो करना चाहिए। मैं बस यही कहना चाहूँगा, ठीक है, आज के इस वीडियो में। तो thank you so much guys, okay.